हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में देखेंगे गुलाम वंश के शासकों का क्रम देखेंगे 1206 ईस्वी से लेकर 1290 ईस्वी तक। तो इसमें आपको एक ट्रिक याद करनी है, करो आराम इतना रुई की रजाई में, बाहर का आलम ना गया कब शाम में। अगर आपको ये लाइन याद हो जाती है तो गुलाम वंश के सभी शासकों के नाम भी आपको याद हो जाएंगे, वो भी क्रम से। लाइन वापस रिपीट कर रहा हूँ, करो आराम इतना रुई की रजाई में, बाहर का आलम ना गया कब शाम में। तो ट्रिक का यूज करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है करो, तो करो से हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसका शासनकाल 1206 ईस्वी से लेकर 1210 ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं आराम, तो आराम से हो जाएगा आराम शाह, जिसका शासनकाल 1210 ईस्वी से लेकर 1211 ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं इतना, तो इतना से हो जाएगा इल्तुतमिश, जिसका शासनकाल 1211 ईस्वी से लेकर 1236 ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं रुई, तो रुई से हो जाएगा रुकुनुद्दीन फिरोज शाह हो जाएगा, जिसका शासनकाल 1236 ईस्वी में था। फिर बात करते हैं रजई, तो रजई से हो जाएगा रजिया सुल्तान, जिसका शासनकाल 1236 ईस्वी से लेकर 1240 ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं बाहर, तो बाहर से हो जाएगा बहराम शाह, जिसका शासनकाल 1240 ईस्वी से लेकर 1242 ईस्वी तक था। नेक्स्ट है आलम, तो आलम से हो जाएगा अलाउद्दीन मसूद शाह हो जाएगा, जिसका शासनकाल 1242 ईस्वी से लेकर 1246 ईस्वी तक था। नेक्स्ट बात करते हैं आलम ना गया, तो ना से हो जाएगा नासिरुद्दीन मोहम्मद, जिसका शासनकाल 1246 ईस्वी से लेकर 1265 ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं गया, तो गया से हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन हो जाएगा, जिसका शासनकाल 1265 ईस्वी से लेकर बारह सौ सत्तासी ईस्वी तक था। फिर बात करते हैं कब शाम, तो कब से हो जाएगा केकुबाद, जिसका शासनकाल बारह सौ सत्तासी ईस्वी से लेकर 1290 ईस्वी तक था। अब बात करते हैं शाम, तो शाम से हो जाएगा शमशुद्दीन क्यूमर्स, जिसका शासनकाल 1290 ईस्वी में था। तो इस प्रकार से हमने याद किया गुलाम वंश के शासकों का क्रम में। एक बार वापस रिपीट कर रहा हूँ, कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, इल्तुतमिश, रुकनुद्दीन फिरोज शाह, रजिया सुल्तान, बहराम शाह, अलाउद्दीन मसूद शाह, नासिरुद्दीन मोहम्मद, गयासुद्दीन बलबन, केकुबाद, शमशुद्दीन क्यूमर्स, ये सभी शासक थे गुलाम वंश के। और इसको हमने याद किया, करो आराम इतना रुई की रजाई में, बाहर का आलम ना गया कब शाम में, इस ट्रिक से।